नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
देश में जल्द खुल सकते हैं स्कूल। कोरोना महामारी के कारण बंद स्कूलों को फिर से खोलने के लिए आईसीएमआर का बड़ा बयान आया है। आईसीएमआर ने कहा है कि पहले प्राइमरी स्कूल खोले जा सकते हैं और फिर सेकेंडरी स्कूल खोले जाने चाहिए। हालांकि यह फैसला जिला और राज्य स्तर पर लिया जाएगा और कई तथ्यों पर निर्भर करेगा। आईसीएमआर के डीजी डॉक्टर बलराम भार्गव ने कहा कि छोटे बच्चे वायरस को आसानी से हैंडल कर लेते हैं। उनके लंग्स में वह रिसेप्टर कम होता है जहां वायरस जाता है। सीरो सर्वे में देखा गया है कि छः से नौ साल के बच्चे में लगभग उतनी ही एंटीबॉडी दिखी जितनी बड़े में है। झारखंड के मौसम विभाग ने पूर्वानुमान किया है कि बंगाल की खाड़ी में 23 जुलाई को एक निम्न दबाव बन रहा है। इसका असर राज्य पर भी दिखने को मिल सकता है। इससे कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। इसके अलावा यह भी आशंका जताई है कि 21 जुलाई को राज्य के दक्षिण पूर्वी भाग में कहीं-कहीं भारी बारिश हो सकती है। साथ ही साथ 22 जुलाई को उत्तरी मध्य तथा दक्षिणी पूर्वी भाग में कहीं-कहीं भारी बारिश हो सकती है। बारिश से तापमान गिरेगा और गर्मी से भी राहत मिल सकती है। झारखंड के राज्यपाल बनने के बाद रमेश बैस गए दिल्ली। झारखंड के दसवें राज्यपाल रमेश बैस ने मंगलवार को दिल्ली में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। झारखंड गवर्नर की यह भेंट शिष्टाचार भेंट बताई जा रही है। बता दें, झारखंड गवर्नर बनने के बाद श्री बैस का यह पहला दिल्ली दौरा है। झारखंड की पूर्व राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू की जगह रमेश बैस राज्य के गवर्नर बने हैं। श्री बैस इससे पहले त्रिपुरा के राज्यपाल थे। झारखंड के शिक्षा मंत्री दस महीने बाद पिता से मिले। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के पिता नेम नारायण महतो लगभग दस महीने बाद अपने बड़े पुत्र सह मंत्री जगरनाथ महतो से रांची स्थित आवास में मिले। इस दौरान दोनों पिता पुत्र काफ़ी भावुक हो गए। बता दें, दोनों के आंखें डबडबा गई। मंत्री जगरनाथ महतो ने पिता को देखते ही आगे बढ़े और पैर छूकर आशीर्वाद लिया। उनके पिता मंत्री के पैतृक आवास आलार्गो में ही रहते हैं। बता दें, वे कुछ दिनों से अपने बड़े पुत्र मंत्री श्री महतो से मिलना चाह रहे थे। झारखंड के बासुकीनाथ में नहीं लगेगा राजकीय श्रावणी मेला। कोरोना के कारण इस साल भी झारखंड के दुमका जिले के बासुकीनाथ में विश्व प्रसिद्ध राजकीय श्रावणी मेला 2021 का आयोजन नहीं होगा। बता दें, यहाँ सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए जाएंगे। इधर देवघर के बैद्यनाथ मंदिर में श्रावणी मेले पर आदेश को लेकर सबकी निगाहें टिकी है। बता दें, बासुकीनाथ मंदिर प्रशासनिक सह संस्कार भवन सभागार में रविवार को अपर समाहर्ता राजेश कुमार राय व एसडीओ महेश्वर महतो ने पंडा धर्मरक्षिणी सभा के साथ बैठकर अपेक्षात्मक सहयोग की अपील की।
शिक्षा से वंचित न हो कोरोना काल में माता पिता को खो देने वाले बच्चे। कोरोना काल में अपने माता पिता या उनमें से किसी एक को खोने वाले बच्चों की शिक्षा बाधित नहीं होगी। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय एवं केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने इसे सुनिश्चित करने के निर्देश राज्य के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को दिए हैं। इस आलोक में झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के निदेशक डॉक्टर शैलेश कुमार चौरसिया ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों व जिला शिक्षा अधीक्षकों को पत्र भेजकर ऐसे बच्चों की पहचान कर उन्हें शिक्षा से जोड़ने को कहा है। झारखंड में हर महीने दर्ज हो रहे 80 से ज़्यादा साइबर अपराध के मामले। झारखंड में साइबर अपराध के मामले तेज़ी से बढ़ रहे हैं। बता दें, लोगों के खातों से चूना लगाने, ओटीपी शेयर कर रुपए उड़ाने, लिंक भेजकर खातों से रुपए उड़ाने, सोशल साइट पर फर्जी आईडी बनाने, अश्लील आपत्तिजनक टिप्पणी के मामले लगातार सामने आ रहे हैं। रांची सहित राज्य भर में हर महीने 80 से ज़्यादा IT act के मामले दर्ज हो रहे हैं। बता दें, पिछले पाँच वर्षों के भीतर अलग अलग साइबर थानों सहित अन्य थानों में तिरपन सौ छियानवे मामले दर्ज हुए हैं। तीसरी लहर से निपटने के लिए प्राइवेट अस्पतालों में 20 प्रतिशत बेड रिजर्व। कोरोना संक्रमित बच्चों के इलाज के लिए कई तरह से तैयारी चल रही है, जिसमें oxygen supported bed, oxygen tank, high dependent unit और इंटेंसिव केयर यूनिट बेड शामिल हैं। ये बेड से सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में रखे गए हैं। सभी सीएचसी में विशेषज्ञ की टीम बनाकर उन्हें ट्रेनिंग दी जा रही है। वहीं प्राइवेट में 20 प्रतिशत बेड रिजर्व किया जा रहा है। इसे लेकर हेल्थ डिपार्टमेंट ने सभी प्राइवेट अस्पताल को आदेश जारी कर दिया है। नौकरी से हटाए गए पुलिसकर्मियों के मामले में दो सप्ताह बाद होगी सुनवाई। Jharkhand High court के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में नौकरी के एक साल बाद हटाए गए पुलिसकर्मियों की अपील याचिका पर सुनवाई हुई। इस दौरान राज्य सरकार की ओर से समय देने की मांग की गई, जिसे अदालत ने स्वीकार लिया। बता दें, पूर्व में इस मामले में अदालत ने राज्य सरकार को केस से संबंधित कुछ दस्तावेज अदालत के रिकॉर्ड पर लाने को कहा है, लेकिन सरकार की ओर से अभी उक्त दस्तावेज अदालत में दाखिल नहीं किए गए हैं। इस मामले में दो सप्ताह बाद सुनवाई होगी। झारखंड में 33 नए केस मिले हैं, जो रांची से दो, पूर्वी सिंहभूम से दो, हजारीबाग से दो, बोकारो से आठ, धनबाद से दो, रामगढ़ से एक, पश्चिमी सिंहभूम से एक, पलामू से एक, देवघर से एक, लातेहार से तीन, सरायकेला दो, सिमडेगा पाँच, लोहरदगा एक, जामताड़ा एक, साहिबगंज एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 320 है। भारत में बयालीस हज़ार एक सौ चौदह नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख एक हज़ार दो सौ छत्तीस है।
दस लाख के इनामी उग्रवादी को ढेर करने वाली टीम सम्मानित। राज्य में उग्रवादियों के खिलाफ पुलिस का ऑपरेशन लगातार रंग ला रहा है। बता दें, खूंटी में 10 लाख के इनामी हार्डकोर पीएलएफआई उग्रवादी शनिचर सुरीन के एनकाउंटर करने वाली टीम के लिए सोमवार को सम्मान समारोह आयोजित किया गया। इस दौरान डीजीपी ने टीम में शामिल सभी पुलिसकर्मियों व अधिकारियों को प्रशस्ति पत्र और नगद इनाम देकर सम्मानित किया। माओवादियों के खिलाफ तेज होगा अभियान, डीजीपी। झारखंड में नक्सलियों के खिलाफ अभियान तेज होगा। मंगलवार को डीजीपी नीरज सिन्हा के साथ सीआरपीएफ डीजी कुलदीप सिंह ने मुलाकात की। जानकारी के अनुसार पुलिस मुख्यालय में हुई दोनों अधिकारियों की मुलाकात में प्रदेश में चल रहे नक्सल अभियान को लेकर चर्चा हुई। अधिकारियों ने इस बात पर जोर दिया कि अभियान के दौरान झारखंड पुलिस के साथ सीआरपीएफ जवान का मूवमेंट सतर्कता से हो ताकि वे नक्सलियों के जाल में नहीं फंसे। चतरा में तबादले के लिए एक अगस्त से आवेदन करेंगे शिक्षक। चतरा में जिला के अंदर होने वाले शिक्षकों के तबादले के लिए एक अगस्त से ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। बता दें, शिक्षक पाँच अगस्त तक टीचर ट्रांसफर पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर शैलेश कुमार चौरसिया ने दिशा निर्देश जारी कर दिया है। बता दें, स्थानांतरण के लिए शिक्षकों के आवेदन करने के बाद पंद्रह अगस्त तक संबंधित प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी और क्षेत्र शिक्षा पदाधिकारी उसका सत्यापन करेंगे। तीसरी लहर को लेकर झारखंड बंगाल सीमा पर बढ़ी चौकसी। कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए झारखंड बॉर्डर पर चौकसी बढ़ा दी गई है। दूसरे राज्यों से आने वाले लोगों की कोरोना जांच की जा रही है। कोरोना की तीसरी लहर के मद्देनजर एक बार फिर झारखंड के बॉर्डर पर चौकसी बढ़ गई है। बता दें, राज्य में प्रवेश करने वाले हर व्यक्ति की कोरोना जांच की जा रही है। खूंटी जिले में वर्दी मेरा जुनून कार्यक्रम शुरू। खूंटी के युवाओं के लिए बिरसा कॉलेज स्टेडियम में वर्दी मेरा जुनून कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। बता दें, इस कार्यक्रम के अंतर्गत वैसे युवाओं को निःशुल्क प्रशिक्षण दिया जाएगा जो देश सेवा का इरादा रखते हुए सेना एवं पुलिस में भर्ती होना चाहते हैं। कुलेश्वर कुमार की अध्यक्षता में पहले दिन सौ से अधिक युवा इस कार्यक्रम में जुड़े। अब प्रत्येक दिन बिरसा कॉलेज स्टेडियम में सुबह दो घंटे प्रशिक्षण कार्य चलेगा, जिसमें लड़के एवं लड़कियां दोनों भाग ले सकते हैं। बता दें, एबीवीपी जिला संयोजक सौरभ कुमार साहू ने बताया कि सेना अथवा पुलिस के किसी भी पद में भर्ती के लिए शारीरिक क्षमता को बनाए रखना अति आवश्यक होता है। झारखंड के सरायकेला खरसावां जिला अंतर्गत कुचाई स्थित कल्याण विभाग के अस्पताल को सुचारू रूप से संचालित करने के मुद्दे पर खरसावां विधायक दशरथ गागराई सोमवार को रांची में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मिले। उन्होंने सीएम को अस्पताल की वर्तमान स्थिति से अवगत कराते हुए सुचारू रूप से संचालित करने के लिए आवश्यक कार्रवाई करने का आग्रह किया है।
झारखंड रक्षा शक्ति विवि में नामांकन 10 अगस्त तक। आंतरिक सुरक्षा की पढ़ाई के लिए देश के तीसरे विवि झारखंड रक्षा शक्ति विवि में कुल नौ कोर्स की पढ़ाई होगी। इसके लिए कुल तीन सौ अस्सी सीटें निर्धारित की गई है। बता दें, इस विवि ने इस सत्र में इन कोर्स में नामांकन के लिए इच्छुक उम्मीदवार से 10 अगस्त तक आवेदन आमंत्रित किए हैं। धन्यवाद।